नमस्कार दोस्तों 132 KV SF6 circuit breaker के CGL में एक रेफरेंस के लिए जो हम लोग सीखने का प्रयास कर रहे थे और ड्राइंग को देख के कोशिश कर रहे थे समझने की कि शायद जो है ऐसा कुछ डिज़ाइनर चाहता हो। CGL के डिज़ाइन के डिसएडवांटेज या एडवांटेज के बारे में हम लोग यहाँ पर ऐसा कुछ डिस्कस नहीं कर रहे हैं। हम लोग उसकी जो है ड्राइंग के आधार पर उसकी फंक्शनिंग समझने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। म्यूचुअल डिस्कशन करेंगे। आप लोगों से भी अनुरोध है कि अगर उस डिस्कशन में कुछ गलत लगता है या कुछ मिस्टेक लगती है ऐसा तो कमेंट्स के थ्रू बताएँ। अगर डिस्कशन पसंद आता है तो कमेंट्स के थ्रू सपोर्ट करें, बताएँ मुझे। और अगर कुछ और डिफरेंट चाहिए डिस्कशन के लिए तो वो भी जो है मेंशन करें, ठीक है। चलिए लास्ट वीडियो को रेफर करते हुए उसी के आगे कंटिन्यू करते हैं हम लोग। क्या था हम लोगों को देखना था, capacitor tripping device. Capacitor tripping device जो है जो हम लोगों ने अभी तक सीमेंस में देख रखा था, लेकिन CGL वाले ब्रेकर में हम लोग को नहीं दिखा था, ठीक है ना। CGL वाले ब्रेकर में भी यहाँ पर capacitor tripping device है। चलिए तो सबसे पहले है कि कैपेसिटर, कैपेसिटर यहाँ पर आ गया। कैपेसिटर के साथ क्या क्या है, एक रेसिस्टर है, एक जो है ये एनसी कॉन्टैक्ट है, किसका 52B मतलब ब्रेकर का खुद का एनसी कॉन्टैक्ट। एक क्या है एनसी कॉन्टैक्ट है किसका, DCS थ्री, थ्री मतलब तीन नंबर कॉन्टैक्ट और एनसी उसका नेचर है, और DCS मतलब DC सुपरविजन, मतलब जब DC सुपरविजन का कॉन्टैक्टर जो है ड्रॉप रहेगा उस कंडीशन में ये कंडक्शन कहेगा, करेगा एनसी, और जब DC सुपरविजन का कॉन्टैक्टर पिकअप रहेगा तो ये कंडक्शन नहीं करेगा। चलिए आगे चलते हैं, एक और कॉन्टैक्टर है आर वन और आर टू, ठीक है। ये charging कंडक्टर है, ये सॉरी सॉरी कॉन्टैक्टर नहीं, ये रेसिस्टेंस है, ये भी रेसिस्टेंस है। ये क्या है, रेसिस्टेंस है, ये charging रेसिस्टेंस है और ये Discharging रेसिस्टेंस है, ठीक है ना। ये एक डायोड हो गया जो यूनिडायरेक्शनल पोटेंशियल या करंट फ्लो को अलाउ करता है, इधर से इधर जा सकता है, पॉजिटिव टू नेगेटिव जा सकता है, इसका ऊपर पॉजिटिव होता है और नीचे नेगेटिव होता है, ठीक है ना। पॉजिटिव नेगेटिव जा सकता है, उल्टा नहीं जा सकता, ठीक। चलिए ये जो है अपना पावर कहाँ से ले रहा है, इस पॉइंट से, मतलब ये पॉइंट जो है डायरेक्टली पॉजिटिव सप्लाई, जो पॉजिटिव सप्लाई का बस एमसीबी से निकल कर आया था उससे डायरेक्टली पावर ले रहा है, मतलब पॉजिटिव पावर सीधा आएगा, डायोड को क्रॉस कर जाएगा, चूंकि डायोड का कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, रेजिस्टेंस को क्रॉस कर जाएगा। क्रॉस करने के बाद ये यहाँ से दो तीन डायरेक्शन में जा सकता है। चलिए एक एक करके देखते हैं। यहाँ से ये आगे बढ़ेगा तो DC सुपरविजन, मतलब जब तक DC अवेलेबल है तब तक DC सुपरविजन का कॉन्टेक्टर पिकअप रहेगा और ये एनसी कॉन्टैक्ट नॉट कंडक्टिंग रहेगा, मतलब जब तक DC है तब तक पावर इधर तो जा ही नहीं सकता। वैसे भी जब DC है तभी तो पावर इधर से आ रहा है, तो जब भी पावर इधर से आ रहा है तो पावर इस रास्ते में नहीं जा सकता है। क्यों? क्योंकि DC सुपरविजन का जो कॉन्टेक्टर है वो पिकअप रहेगा। अब एक केस लोग कहते हैं कि अरे अगर ये कॉन्टेक्टर खराब हो गया तो इसको मिलने वाली सप्लाई खराब हो गई तो, तो हाँ वैसे केस में इस रेसिस्टेंस के थ्रू ये चला जाएगा, प्रोवाइडेड कि ब्रेकर ट्रिप हो।
52 बी का एनसी जो है सर्किट में क्या प्रोवाइड करता है, एक कंडीशन प्रोवाइड करता है कि breaker जो है वो ट्रिप कंडीशन में हो। अगर breaker क्लोज कंडीशन में है तो उस समय यहाँ से ये सर्किट कंप्लीट नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। अब कहिए कि breaker का भी ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट खराब हो जाएगा तो, तो सब खराब कर दीजिएगा तो जो मन में आएगा वो हो जाएगा, वो कोई बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ से आने के बाद इस रूट में जो है नहीं जा सकता। चलिए इस रूट में आते हैं। इस रूट में आने के बाद फिर फर्दर जो है तीन ब्रांचेज है, ठीक है। तो एक ब्रांच जो है चला जाता है कैपेसिटर की ओर, कैपेसिटर को चार्ज करने के लिए। ये ऐसे कर्व वाला जो है कैपेसिटर का पॉजिटिव प्लेट ऐसे डिनोट करते हैं। तो पॉजिटिव पावर कैपेसिटर को मिला, यहाँ नेगेटिव जो है डायरेक्टली बस से जुड़ा हुआ है। मतलब DC पावर अगर अवेलेबल है तो DC पावर ऐसे आएगा, इस पॉइंट से ऐसे जंप करेगा, जंप करने के बाद डायोड पार करेगा, charging रेसिस्टेंस पार करेगा, इधर जा नहीं सकते, इधर आएगा और कैपेसिटर को चार्ज करेगा। मतलब नॉर्मल रनिंग कंडीशन में कैपेसिटर जो है लगातार चार्ज रहेगा, चार्ज कंडीशन में पड़ा रहेगा, ठीक है। चलिए इसके आगे जो है बढ़ते हैं दूसरे रास्ते में। दूसरे रास्ते में क्या है, DCS का एनसी मिल गया, मतलब जैसे यहाँ था वैसे यहाँ है। DCS का तीन, तीन नंबर कॉन्टैक्ट है और ये DC सुपरविजन का चार नंबर कॉन्टैक्ट है, ठीक है। दोनों एनसी नेचर का है, ठीक है। दो नंबर कॉन्टैक्ट यहाँ, ये भी एनसी नेचर का और एक नंबर कॉन्टैक्ट एनओ नेचर का, मतलब चार कॉन्टैक्ट इस्तेमाल हुए हैं, जिसमें पहला एनओ वाला यहाँ लगा है, दूसरा एनसी यहाँ है, तीसरा एनसी यहाँ है और चौथा एनसी यहाँ है, ठीक है ना। तीन एनसी है, एक दो तीन और एक एनओ है, ठीक है। चलिए तो यहाँ आया एनसी मिल गया, मतलब DC सुपरविजन रिले को ड्रॉप होना चाहिए। तो DC सुपरविजन रिले ड्रॉप कब होगा, जब DC supply off हो जाएगा। जब DC supply off हो जाएगा तो फिर इधर से जाने के लिए कुछ रहेगा नहीं, जब डीसी ही नहीं तो क्या जाएगा। मतलब ये जो मेन बस का पावर है ये कभी भी इस रास्ते से या इस रास्ते से नहीं जा सकता है। अच्छा, इस रास्ते से नहीं जा सकता वो बात तो ठीक है, इस रास्ते से जाता कहाँ है? ये बस जब हम आगे पकड़ के ट्रेस करेंगे तो जा करके देखेंगे कहाँ, के ट्वेंटी थ्री। अच्छा, tripping circuit वन में ले आया। जैसे सीमेंस वाले में हम लोगों ने देखा था कि के ट्वेल्व जो सोर्स वन का सुपरविजन रिले था उसका एनसी कॉन्टैक्ट से क्या था, ट्रिप सर्किट वन को एक प्रोविजन दिया हुआ था ट्रिपिंग को एक्चुएट कराने के लिए। वैसे ही यहाँ भी DC सुपरविजन रिले जो है, जैसे वहाँ के ट्वेल्व था सीमेंस में, वैसे यहाँ DCS है। सेम तरीके से DCS का एनसी, मतलब जब DCS ड्रॉप कर जाएगा तो ये एनसी जो है कंडक्शन में आ जाएगा, मतलब सोर्स फेल हो चुका है। तो अगर यहाँ पे कहीं से पावर आ जाए तो ये जो है इस रास्ते से जा करके यहाँ चला जाएगा और यहाँ जाने के बाद tripping कॉइल को एक्चुएट करा देगा, नेगेटिव पहले से पॉजिटिव ये दे देगा। अब है कि इस रास्ते में 52A भी है, मतलब कि अगर breaker क्लोज होगा तब ही 52A मतलब एनओ कॉन्टैक्ट ऑफ breaker, अगर breaker क्लोज होगा तभी उसका एनओ कॉन्टैक्ट कंडक्शन करेगा, तभी tripping कॉइल को एक्चुएट करेगा। मतलब अगर breaker क्लोज होगा तभी tripping कॉइल को कमांड मिल पाएगा इस रास्ते से भी और ऊपर के जितने रास्ते हैं उनसे भी, दोनों ही केसेस में। अगर breaker ट्रिप है तो ये नॉन कंडक्टिंग होगा। वैसे भी अगर breaker ट्रिप है तो ट्रिप कराने की क्या जरूरत है, जब ऑलरेडी ट्रिप है तो tripping कॉइल को क्यों कमांड देना। तो इसलिए एक एनओ साथ में लगा देते हैं कि जो कमांड आ रहा है अगर वो कमांड कंटिन्यूअस भी आ जाए तो भी एनओ कॉन्टैक्ट जो है उसको कंटिन्यूअसली tripping कॉइल तक पहुंचने ना दे। एक तो इंटरलॉक का बात है और एक जो है प्रोटेक्शन भी दे देता है। क्या कि अगर किसी कारण से कमांड कंटिन्यूअस भी आ जाए तो भी जो है tripping कॉइल को कंटिन्यूअस कमांड ना मिले, tripping कॉइल के बर्न अप होने के केस ना हो जाए, ठीक है। चलिए, डीसी सुपरविजन रिले जब तक DC supply अवेलेबल रहेगा तब तक पिकअप रहेगा। जैसे ही DC supply लॉस होगा, किसी का भी पॉजिटिव नेगेटिव किसी बस का भी लॉस होगा या दोनों का लॉस हो जाएगा तो डीसी सुपरविजन रिले ड्रॉप कर जाएगा। ड्रॉप करते क्या हो जाएगा, ये रास्ता खुल जाएगा, ये रास्ता खुल जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ से तीसरा रास्ता जाता है, ये भी खुल जाएगा। ओ, इसका मतलब कि ये जो जे नाइन से निकलने वाले तीन रास्ते हैं, तीनों पर डीसी सुपरविजन रिले का ही या डीसी सुपरविजन कॉन्टेक्टर का ही एनसी बैठा है। मतलब जे नाइन से निकलने वाले रास्ते में एक कैपेसिटर को छोड़ करके जो भी रास्ता है, चाहे ये रास्ता हो, चाहे ये रास्ता हो या फिर ये रास्ता हो, सब इस कंडीशन का वेट करेंगे कि जब डीसी फेल होगा तभी काम करेंगे। तो capacitor tripping device का फंक्शन ही तभी होता है जब डीसी फेल हो जाए, जब डीसी फेल हो जाए, ठीक है ना। अगर अब डीसी फेल हो गया है तो capacitor tripping device function में आ जाता है। चलिए, अब क्या था कि अभी तक ये बोला था कि जे नाइन के आगे के रास्ते, तो जे नाइन के पीछे क्या था, ये था पावर आने का रास्ता, ये था, ठीक है ना। तो पावर आने का रास्ता ये था, मतलब यहां से ऐसे पावर घूम के आता जब डीसी रहता, जब डीसी है ही नहीं तो इधर से कुछ आ ही नहीं रहा। तो इसका मतलब जे नाइन के पास डीसी फेल होते के साथ जे नाइन के पास कुछ नहीं बचना चाहिए। तो अब जे नाइन से ना इधर कुछ जाना, जब कुछ है ही नहीं तो जाने का क्या बात है। पर नॉर्मल रनिंग सर्किट में जो ये कैपेसिटर चार्ज होके बैठा हुआ है, इसका पॉजिटिव पोलैरिटी ऊपर होगा और नेगेटिव पोलैरिटी नीचे होगा। तो नेगेटिव पोलैरिटी से ये नेगेटिव बस को पूरा पूरी पावर दे देगा और पॉजिटिव पोलैरिटी से ये क्या करेगा, बस को पावर देगा। किस बस को? पूरे पॉजिटिव बस को नहीं देगा, इसी लेकर के यहाँ पर ये एनसी लगाया गया है। ये एनसी यहाँ क्यों लगाया गया? ताकि ये पावर पूरे बस को ना जा सके। जैसे ही सोर्स फेल होगा, कैपेसिटर सिर्फ breaker को ट्रिप कराने पर ध्यान देगा और कुछ नहीं कराएगा, ठीक है ना। क्या कराएगा, यहां से जो चला गया ये पावर, ये पावर क्या चला गया, डीसी सुपरविजन रिले के एनसी कॉन्टैक्ट को। चलिए, कैपेसिटर का जैसे ही डीसी सुपर डीसी का पावर फेल होगा तो कैपेसिटर का पॉजिटिव प्लेट से पॉजिटिव, मतलब अब जो है कैपेसिटर के पॉजिटिव पावर से जे नाइन एनर्जाइज हो गया। जे नाइन का जो फेरूल वाला ये पॉइंट है एनर्जाइज हो गया। जे नाइन के एनर्जाइज होते ही ये इधर चला गया। क्योंकि सोर्स फेल हो चुका है तो कैपेसिटर का पावर अब इस रास्ते से डीसी सुपरविजन के एनसी कॉन्टैक्ट को पार करते हुए इधर से जाएगा, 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 और चूंकि breaker क्लोज्ड अवस्था में है तो ये एनओ कंडक्टिंग होगा और tripping कॉइल को एक्चुएट करा देगा। Tripping कॉइल को नेगेटिव जो है, यही कैपेसिटर जो है यहाँ नेगेटिव ऐसे दे रहा है, तो tripping कॉइल एक्चुएट हो जाएगा, breaker ट्रिप हो जाएगा, ठीक। अब रहा कि breaker ट्रिप होने के बाद जो है उसको लगातार कमांड ना मिलते रह जाए भाई, तो क्या होगा कि ये जैसा ही एनओ कॉन्टैक्ट है, जैसे ही breaker ट्रिप कर जाएगा तो ये not conducting हो जाएगा और कमांड नहीं मिलेगा, पहला। दूसरा कि ये जो कैपेसिटर का पावर है इस रास्ते में बह गया और दूसरा इस रास्ते में बह गया। अब क्या हुआ कि ये जो है एनसी कॉन्टैक्ट है डीसी सुपरविजन का, मतलब डीसी पावर जैसा ही फेल किया, सोर्स से फेल किया, तो क्या होगा कि ये कंडक्टिंग हो जाएगा, डीसी सुपरविजन ड्रॉप हो गया और उसका एनसी कॉन्टैक्ट कंडक्टिंग हो गया, ये आगे चला गया, एक रेसिस्टेंस दे दिया, डिसिपेटिंग रेजिस्टर या Discharging रेजिस्टर बोल दिए, और उसके आगे 52 बी का एनसी कॉन्टैक्ट, मतलब अगर breaker ट्रिप है, अगर breaker ट्रिप है तो ये सर्किट कंटिन्यू हो जाएगा, मतलब ये कैपेसिटर इसी सर्किट में गोल गोल घूम के डिस्चार्ज हो जाएगा। मतलब अगर breaker ट्रिप है और ऐसी अवस्था में डीसी फेल हो जाता है तो ये tripping कमांड इसको नहीं देगा, ठीक है, क्योंकि अगर देगा भी, ऐसा नहीं कि इधर नहीं आएगा, वायर है तो इधर तो आ ही जाएगा, लेकिन ये जो है ट्रिप कॉइल तक पावर को पहुंचने नहीं देगा। तो भाई ये पावर जाए कहाँ, ये पावर इसमें ऐसे एज it is पड़ा रहेगा, तो ये पावर यहाँ से डिस्चार्ज हो जाए। मतलब जैसे ही डीसी पावर फेल होगा और breaker ट्रिप अवस्था में था उस समय और डीसी पावर फेल हो गया है, तो कैपेसिटर इससे डिस्चार्ज हो जाएगा। सीमेंस वाले केस में इसके लिए हम लोग जो है एक एम्बर डिस्चार्ज करके एक जो है बटन लगा के रखते थे कि कभी भी कोई मेंटेनेंस एक्टिविटी जो breaker के ट्रिप कंडीशन में आपको करनी चाहिए, उसको करते समय में आप जो है एम्बर डिस्चार्ज वाला बटन प्रेस कर दें और उससे जो है Discharging कैपेसिटर की हो जाएगी। यहाँ क्या है, इसको ऑटोमेटेड कर दिया गया, ठीक है ना, कि जैसे ही ट्रिप अवस्था होगी breaker की, ये कैपेसिटर डिस्चार्ज हो जाएगा। अगर कुछ रेसिडुअल चार्ज वगैरह भी होगा तो इसके थ्रू डिस्चार्ज होकर डेड हो जाएगा, ठीक। चलिए उसके बाद क्या है कि एक तो काम किया कैपेसिटर ने कि जैसे ही सोर्स फेल हुआ तो ट्रिप करा दिया, मतलब ये काम DCS के four contact, four number NC contact से हुआ। दूसरा क्या किया कि जो रेसिडुअल चार्ज होगा या फिर breaker अगर ऑलरेडी ट्रिप अवस्था में है तो उस कंडीशन में रेजिस्टेंस, Discharging रेजिस्टेंस के थ्रू जो है कैपेसिटर को डिस्चार्ज कर। ये किसने कराया, DCS थ्री ने। DCS थ्री मतलब डीसी सुपरविजन का तीन नंबर एनसी कॉन्टैक्ट, ठीक है, तीन नंबर कॉन्टैक्ट जो एनसी के नेचर का है, ऐसा बोलिए। तीसरा था DCS टू एनसी, ये क्या करेगा भाई, ये देखिए ये पावर जो है पॉजिटिव पावर कैपेसिटर का यहाँ भी आएगा, जैसे ही जे नाइन पे पॉजिटिव पावर आएगा तो एक साथ यहाँ भी, यहाँ भी और यहाँ भी, तीनों के जगह चला जाएगा। यहाँ चला गया, चूंकि डीसी सुपरविजन फेल है, पावर फेल है, तभी कैपेसिटर का पावर यहाँ तक आया है, कैपेसिटर का पावर यहाँ तक आया है, तो ये क्या है, डीसी सुपरविजन फेल है, मतलब ये ड्रॉप है, मतलब इसका एनसी कंडक्टिंग है, मतलब यहाँ पावर चला गया। अब यहाँ पावर जाने के बाद जो है अगर गैस प्रेशर एनसी से पावर सप्लाई लिया हुआ है, एनसी सप्लाई लिया हुआ मतलब अगर गैस प्रेशर जो है कम है, ठीक है ना, अगर गैस प्रेशर कम है तो क्या होगा, एनसी कंडक्ट कर जाएगा और कंडक्ट करने के बाद GLX को पिकअप करा देगा। GLX को पिक, अब क्या होता है कि बहुत लोग कंफ्यूजन रहता है कि अरे ट्रिपिंग के समय में ऐसा कैसे किया जा रहा है, गैस प्रेशर का नहीं देखा जा रहा है ये वो, तो ये उन कंडीशंस के लिए जब सिर्फ डीसी फेलियर का केस ना हो, साथ ही साथ जैसे मान लीजिए कि डीसी फेल हो गया या फिर कहीं पोल बस्ट हो गया या ऐसा कुछ कि इंस्टेंट जो डीसी फेल के चलते कुछ स्पार्क वगैरह हुआ और उसके चलते जो है कहीं पर गैस प्रेशर भी लूज होने लगा, तो अगर गैस प्रेशर लूज होने लगेगा और उस समय डीसी फेल रहेगा तो मॉनिटरिंग तो हो नहीं पाएगी। अगर गैस प्रेशर लूज हो रहा है और डीसी फेल है तो उस कंडीशन में ये कैपेसिटर का पावर इधर जाएगा, चूंकि गैस प्रेशर कम हो चुका है तो 63 जीएल ड्रॉप रहेगा, उसका एनसी कंडक्ट करेगा और GLX को भी पिक करा देगा। GLX को पिक कराने से क्या होगा, गैस प्रेशर कम है, ये इसके आउटपुट एनओ के थ्रू चला जाएगा। जैसे ही GLX पिक हो जाएगा, जैसे ही GLX पिक हो जाएगा तो इसके आउटपुट एनओ के थ्रू एनाउंसिएशन ऑफ लॉकआउट, मतलब गैस प्रेशर बहुत कम हो चुका है, उसका एनाउंसिएशन भी चला जाएगा। तीन एनसी लगा हुआ था, ठीक है। चलिए एक एनओ लगा हुआ है, इसका क्या काम है भाई? ये क्या है कि पॉजिटिव पावर यहां से यहां तक तो आता है, अब जब तक डीसी सुपरविजन रिले हेल्दी नहीं बताएगा तब तक इस पावर को GLX के पास ये नहीं जाने देगा, इसके आउटपुट कॉन्टैक्ट के थ्रू ही इसको जाने देगा। मतलब GLX गैस प्रेशर का मॉनिटरिंग के लिए जो है ये पावर के जाने के पहले एक डीसी सुपरविजन का NO contact, DC supervision energise रहेगा, इसका एनओ कंडक्टिंग रहेगा, इधर से इधर चला जाएगा। और जब एनर्जाइज रहेगा तो एनसी कंडक्टिंग नहीं होगा, तो ये पावर इधर से इधर नहीं जा सकेगा। ऐसा नहीं कि ये पावर यहाँ से इधर आ गया और यही पावर घूम करके इधर क्यों नहीं चला जा रहा, नहीं, एनसी है, नहीं जाने देगा ना। जब तक डीसी सुपरविजन रिले पिकअप है, मतलब डीसी अवेलेबल है, मतलब डीसी सप्लाई सिस्टम हेल्दी है, तब तक ये पावर यहाँ से इधर आएगा, लेकिन यहाँ से घूम के इधर कैपेसिटर के लिए नहीं जाएगा। तो कैपेसिटर का charging के लिए क्या हुआ, DCS का एनओ कॉन्टैक्ट के पहले से जंप करके डायोड के थ्रू, charging रजिस्टर के थ्रू capacitor चार्ज हुआ, और जैसे ही फेल किया तो DCS जो है ड्रॉप कर गया, इसके एनसी के थ्रू जो है capacitor का पावर निकला, यहाँ से tripping कराने को चला गया। अगर breaker ट्रिप कर चुका है या इस कमांड के जस्ट बाद ट्रिप किया है तो जस्ट बाद वाले केस में रेसिडुअल पावर यहाँ से ड्रेन होगा, और अगर breaker ऑलरेडी ट्रिप है तो उस केस में जो है ये capacitor का चार्ज यहाँ पे खुद ब खुद ड्रेन हो जाएगा। ड्रेन होने के लिए मतलब Discharging सर्किट के एक्चुएट होने के लिए दो चीज़ चाहिए, एक तो डीसी फेल हो जाना चाहिए जिससे ये कंडक्शन ले ले, और दूसरा breaker ट्रिप अवस्था में होना चाहिए, ठीक है ना। <clears throat> चलिए डीसी DCS का जो है एनसी कॉन्टैक्ट का था, ये एक नंबर जो है एनोड नेचर का था, दो तीन चार ये जो है एनसी नेचर का था। एक और एक्स्ट्रा दिया हुआ है डीसी फेल कॉन्टैक्ट पांच नंबर, ठीक है। ये क्या करता है, ये पांच नंबर एक और एक्स्ट्रा दिया हुआ है, ये क्या करेगा, एक स्पेयर कॉन्टैक्ट के रूप में ये जो है दिया हुआ है, ये क्या करेगा, कंट्रोल रूम में अगर डीसी फेल का कोई एनाउंसिएशन देना है तो वहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है ना। चलिए एक और चीज़ जो है इसमें हम लोग एक बार रिवीजन के तौर पे पढ़ेंगे और 88M और 88T के बारे में बचा हुआ था, ठीक है। 88T जो हम लोग इसके जस्ट नेक्स्ट वीडियो में कर लेते हैं। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमी नहीं कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, दोस्तों तक इसे पहुंचाइए ताकि नॉलेज शेयर का जो प्रयास है वो सक्सेसफुल हो सके। और अगर समझने में कहीं कोई परेशानी हुई है तो ये बताइए मुझे। प्रेजेंटेशन में अगर कहीं कोई दिक्कत लगती है तो बताइए, अगर कुछ अच्छा लगता है तो वो भी बताइए। Interaction always gives fruitful results. बने रहिए साथ में, अगला वीडियो जल्द।